नवश्कार उस्तो वेल्कम टू गॉवर्मेंट इग्जाविंट फो तो स्वागत है आज की वीडियो में देखिए यहां पर उत्राखन लोग सेवाय की तरफ से एक इंपॉर्टन नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो सबसे पहले इसकी बात करेंगे तो चले शुगरते हैं आ औदिस्तान प्रिक्षा 2021 हे तू विय के अपती यहांँ पर बताया कि आए कि सूचित की जाता है कि विग्याप्न संख्या 18-12 की क्रम में वेवस्थापकु लोग से वाई हुआ हो दिस्तान प्रिक्षा 2021 के अंदर्गत वेवस्थापक के दो रिक्त पदों पर चेयन हे तू अभिक शम्ता प्रतियोगी परिक्षा का योजन 23 सितंबर 2022 को एकल सत्र में 10 वजे से लेकर 12 वजे निरधारित किया गया है तो 23 सितंबर को आपका इस exam के लिए जो है आपका date fix किया गया है तो 23 सितंबर को यह exam होगा आपका यहां पर बताएगा है कि उक्त पाइक्षा हे तू हर या भेरती अपना 25 पत्र दिनांग 8 सितंबर यानि कि आज से इसको डाउनलोड कर पाएंगे ओफिशियल वेबसाइट पर तो एक इंपॉर्टन अपडेट है यहां पर तो जो भी से समब्स दिन कडिएट है प्लिज को शेयर कर देंगे और ताकि जो अनकडिएट है जार कही भी मिल जाएगे अब हम बात का लेथे इसके बाद अगला इंपॉर्टन जो अपडेट है उसको देखते है So next जो अपडेट है वो है आपके प्रिंसिपल के पोस्ट की रिगाड़ी और यहाँ पर जो बताया गया है वो हम देख लेते हैं यहाँ पर बताया गया है कि प्रवक्ताओं की विवागी परिश्टाइस से भर जाएंगे प्रधानाचारी के पद इसमें पूरे कितने पोस्टे हैं और क्या बाते इसमें कही गई हैं तो जो डिपार्टमेंटल एक्जाम होगा लेक्चर्स का उसके बाद जो प्रिंसिपल के पोस्ट है वो फिलप होंगे तो यहां पर बताएगी है कि राज के इंटर कॉलेजों में प्रधानाचारी के रिखते 50 परिश्ट पदों को प्रवक्ताओं की विभागी परिक्षा के माधिम से भरा जाएगा इसके लावा यहां पर बताएगी है कि जो आपका डिपार्टमेंटल एक्जाम होगा उसमें जो भी कॉलिफाइड होंगे जितने भी उत्तिन होने वाले प्रवक्ता पदोंनत होकर यहां पर जाएगे वो प्रधानाचारी बन सकेंगे यानि कि आपका पहले एक्जाम होगा उसके बाद आप प्रिंस्पल बन पाएगे मंत्री मंडल की 9 सितंबर को होने वाली बैठक में इसे सम्बन्द में प्रस्ताव रखा जाएगा तो यानि कि कल 9 सितंबर को यह रखा जाएगा इसके लावा प्रदीश में राज के इंटर कॉलिजों में प्राधानेचारियों की कमी दूर करने के लिए सरकार महत्पॉर लेने जारी है वर्तमान में 700 से अधिक कॉलेजों में प्रधानाचारियों की पद रिक्त हैं प्रधानाचारिय का पद सत प्रतिशत पदोनेतिका है यानि कि इसमें प्रोमोशन के माधिम सही आपका होता है वहीं इंटर कॉलेजों की संख्या राज की हाई स्कूलों से अधिक होने ही कारण प्रधानचारियों की पदों को सत प्रतिशत पदों से भरना संभव नहीं है तो जैसा कि भी हमने देखा कि 50% यहां पर जो है आपका प्रधानचारियों की संख्या कम है इसके अलावा प्रधानचारियों की संख्या कम है इसके अलावा प्रधानचारियों की प्रधानचारियों की समस्या बनी हुई है इसके अलावा यहां पर बताएंगे है कि यदिपी सरकार की ओर से पदोनेती प्रकरण में तेजी से निर्णे लेने के आदेश दिये जा चुके हैं और प्रधानाचारियों के 50% प्रतिश्ट पदों को सीधी भरती से भरने के शिक्षा विवागत प्रस्ताव सासन इसतर पर लंबित रहा है तो 50% जो पूश्ट हैं यहाँ पर सिर्फ 50% पूश्टों की बात की करिये जो कि आपके विवागी परिक्षा के माध्यम से भरे जाएंगे अब सरकार इस मामले में सीखर्ट निर्णे लेने जाए जिए इसके लिए 50% जो पूश्ट है उसमें आपका एक्जाम होगा इसके बाद देखे यह जो पूरा मामला है जो इसको लेकर एक बड़ी अपडेट पहले भी आचे दिये सामने और फिर से यहाँ पर बात कही जा रही है कि जो परिक्षा होने वाल है यहाँ पर यहाँ पर यह बताया गया है कि पीपर लीक होने के चलते ही विवादम मैं उतराखन अधिशन सेवा चेनाव की इसनातक स्थरी परिक्षा का निरस्त होने होना तैय माना जा रहा है और जो की होना भी चाहिए क्योंकि बहुत बड़े पैमाने पर यह चीज जो पूरा करेप्षन है वो हुआ है हाला कि सरकार इसके लिए पुलिस की जाच पूरा होने का इंजार कर रही है और इसके बाद वरिक्षा में सामिल रहे चात्रों को बिना सुल्क के यह important point है कि आपसे fees नहीं लिया जाएगा तो एक अच्छी बात है कि यह जिम्मेदाली बनती है कि आपसे fees ना लिया जाए गौर्वर्मेंट या फिर डिपार्टमेंट लोरा तो यहाँ पर बिना सुल्क के दुबारा प्रिक्षा में सामिल होने का मौका मिलेगा एक और सी यहाँ पर यह है कि यह जो एक्जाम अब होंगे वो उत्रखन लोग सेवाए को तरब से करवाए देंगे और जो clarity है उत्रखन लोग सेवाए के एक्जाम में उसके हिसाब सो देखा जाया तो एक सही निर्ने है और हलाकि जो UKTPSC के नए सचीव है अगर UKTPSC करवाता है तो उनका यह पहला एक्जाम होगा तो देखते हैं क्या निर्ने लिया आता है हलाकि जो update आया है उसमें बताया गया है कि उत्रखन लोग सेवाए जो है इन पर इक्षाम को करवाएगा भरती कप्ले से आक्रोशित विवाओं के बुद्वार के प्रदेशन के बाद सासन में इसे प्रकराण को लेकर एक आएक तेजी दिखी है उच पदस्त सूत्रों के अनुसार अब सासन उक्तिपरती परिक्षा को निर्स्त करने का मन बना चुका है सांती जांच के दैरे माही सची वाले श्रोक्षाव और बंदरोगा परिक्षा भी निर्स्त के जैसा कि मैंने कहा जो भी आपका इसनातिक सतरी है उसके अलावा ये जो परिक्षा है इनमें भी आपको देखने को मिल सकता है कि ये रद्द की जाए और नए सीरे से यहां पर एक्जाम हूँ एक्जाम कंड़क्ट हो इसके अलावा जो इन परिक्षाओं में जो आपका मुकर्णा दर्ज हो चुका है और सासे इस तरफर मत बना चुका है कि परिक्षा नजस्त करने सिर्फ इस मामले के में पैसे की अवेद लेन दिन पर भी निर्णायक चोट की जा सकती है इसके अलावा जो पुलिस जांच के निर्णायक मोर पर पहुंचने का इंचार किया जा रहे है इसके बाद पूर में उक्तु परिक्षा देने वाले जिवाओं के लिए नए सिर्फ से निसुल परिक्षा अउजित की जाएगी कब तक यह जारी होगा तो इस यहर के लास्ट में आपको देखने को मिल सकता है बेभी नवंबर और दिसंबर में आपको देखने को मिल सकता है हलाकि अपडेट पहले आ जाएगा कि दुबारा से जो एक्जाम होगा वो किस तरह से होगा ठीक है और कब होगा यह सारी अपडेट आपको पहले देखने को मिल जाएगे तो में भी आपका नॉबंबर लास्ट और दिसंबर स्टार्टिंग में यह चीज लिया जाएगर विश्वास बहारी के लिए उक्तो पर इच्छा लोग सिवा जैसा कि मैंने आपको उताया था कि लोग सिवा आपको जड़िये कराई जा सकती है प्रदेशन कर रहे है विवा कि वायत प्रेक्षाओं को निरस्ट करने की मांग जोड़-जोड़ से उठा रहे है तो कोल में यहां पर अपडेट करके यानि कि उसी के बेस पर आपके अडमिट काट जारी होंगे और जो नया एक्जाम है उसका डेट यहां पर डेक्लार किया जाएगा इसके बारे में आपका कहना है कमेंट करके आप बता सकते हैं तो बस यहीं अपडेट है कुछ इंपॉर्टन तो म